अंबेडकर नगर जिले में इस समय लोकसभा चुनाव के प्रभारी के रूप में यहाँ पर बृजेश पाठक जी आए हैं, कैबिनेट मंत्री हैं। यहाँ पर इस समय अंबेडकर नगर में आज एक कार्यक्रम में भी इनको शामिल होना है। हम इनसे बात करते हैं, कुछ सवाल हैं। सर, एक चीज़ ये बताइए, राम मंदिर पे अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने तीन महीने के लिए सुनवाई टाल दी है और लगातार आपकी तरफ, आपके पार्टी की तरफ से ये भी बयान आ रहे हैं कि मंदिर जो है चुनाव के ठीक पहले बन जाएगा, कैसे?
सर, माननीय उच्चतम न्यायालय ने किन परिस्थितियों में जनवरी माह में सुनवाई के लिए तिथि तय की है और हम सब इंतजार कर रहे हैं कि राम मंदिर पर शीघ्र निर्णय हो और अयोध्या में भव्य श्री राम का मंदिर बने।
सर, अभी हाल ही में पाँच राज्यों में चुनाव होने हैं। यहाँ पर किरणमय नंदा आए हुए थे जो सपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं। उन्होंने ये कहा कि बीजेपी का कहीं कोई खाता बिल्कुल खुलेगा ही नहीं।
क्या उम्मीद करते हैं कि विपक्षी दल जिनके पास कोई नीति और एजेंडा नहीं है, क्या वो भाजपा के कार्यकर्ता हैं? वो हमें पर हमेशा ऐसी ही अनर्गल बातें करते रहते हैं। भारतीय जनता पार्टी जनमानस के बीच की पार्टी है, कार्यकर्ताओं के बलबूते और उत्तर प्रदेश के जनता के बलबूते 80 में हम तिहत्तर से अधिक सीटें जीतकर दोबारा माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में, नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में देश में सरकार बनाने जाएँगे।
सर, एक आखिरी सवाल ये है, आप कानून मंत्री भी हैं सर, सबसे बड़ा सवाल ये है कि इस जिले में भी एस सी एस टी के जो मुकदमे हैं उनकी संख्या बढ़ी है। इस तरीके के मुकदमे ना हों आगे, मतलब उसकी संख्या ना बढ़े, उस पर सरकार क्या कर रही है?
सर, गत सरकारों इस सरकार में अंतर है। अब हंड्रेड परसेंट मुकदमे लिखे जा रहे हैं। पहले मुकदमे लिखे नहीं जाते थे, अपराधियों का थानों में बोलबाला था। अब पूरी तरह से अपराध नियंत्रण में है। जो घटनाएँ हो रही हैं उन पर सख्ती से कार्रवाई हो रही है।
सर, एक और सवाल बता दें कि इस चुनाव में आप प्रभारी हैं, यहाँ पे अंबेडकर नगर को किस तरीके से जिताने के लिए क्या क्या आपको लग रहा है, क्या चुनौतियां सामने आएंगी?
दरअसल अभी तो संगठन की दृष्टि से हम लोग बैठने जा रहे हैं, जो कार्यक्रम आए उसलिए बैठेंगे और बाकी शेष रूपरेखा आपको समय पर बताते रहेंगे।
बृजेश पाठक जी का ये कहना है कि समय समय पर जो है वो जो भी चीज़ें होंगी लोकसभा चुनाव संबंधी, उस पर जो है वो चर्चा वर चर्चा करते रहेंगे।
उन लोगों से हमारा रहने या वो लोग चुनाव में हमारे साथ नहीं थे।
फिलहाल देखना ये होगा कि आने वाले समय में लोकसभा चुनाव को इस जिले में किस तरीके से जो है बृजेश पाठक जी जिता पाते हैं। पंकज मिश्रा, etv bharat, ambedkarnagar.